चलिए स्टार्ट करते हैं। कल हमने लॉगरिथम की वैल्यू, किसी भी संख्या का लघु लघुगणक पॉजिटिव कब होता है और नेगेटिव कब होता है, कल बात की थी। किसी संख्या का लघुगणक दिए गए आधार पर किसी संख्या का लघुगणक धनात्मक कब होगा और ऋणात्मक कब होगा, है ना, पॉजिटिव कब होगा और नेगेटिव कब होगा, बताया था। फिर से बता देता हूँ। यदि लगी किसी संख्या का लघुगणक और लघुगणक, यदि किसी संख्या का लघुगणक धनात्मक है तो ये कब संभव है? जब उस लघुगणक की संख्या और आधार दोनों इकाई के एक ही ओर, दोनों एक से छोटे हों या दोनों एक से बड़े हों, तो उस संख्या का लघुगणक धनात्मक हो। और किसी संख्या का लघुगणक ऋणात्मक है, इसका मतलब लघुगणक की संख्या और लघुगणक का आधार इकाई के विपरीत ओर है। अगर एक एक से बड़ा है तो दूसरा एक से छोटा होगा। कल बताया था, एग्जाम्पल भी बताता हूँ कुछ। Log twenty log thirty two to the base two, लघुगणक की संख्या थर्टी टू है, लघुगणक का आधार टू है, धनात्मक आएगा आंसर, क्योंकि दोनों एक से बड़े हैं। वैसे ही मालूम भी आपको आंसर फाइव आएगा, five log two to the base two one हो गया। बात समझ में आई क्या? धनात्मक आया, क्यों आया धनात्मक? क्योंकि लघुगणक की संख्या और लघुगणक की संख्या बत्तीस, लघुगणक का आधार टू, दोनों एक से बड़े <clears throat> दोनों एक से छोटे ले लें। देखो एक बटे दो जो है वो एक से छोटा है, one by one twenty eight भी एक से छोटा है, इसको हल करें, two raise to minus one, two raise to minus seven लिख सकते हैं। One upon one twenty eight को क्या लिख सकते हैं? टू रेज टू माइनस, तो आंसर आ जाएगा minus seven upon minus one, log two to the base two, one हो जाएगा, मतलब प्लस सेवन, पॉजिटिव आ गया, ये भी धनात्मक आया। क्लियर? अब अगर हम लघुगणक की संख्या को एक से छोटा लें और आधार को एक से बड़ा लें, लघुगणक की संख्या एक से छोटी है एक बटे चार और आधार एक से बड़ा, ये ऋणात्मक आएगा। वन बाय फोर को two to the power minus, समझ में आया? अब अगर हम लघुगणक का आधार एक से छोटा लें और संख्या एक से बड़ी लें तो भी ऋणात्मक आएगा। वन बाय एट को two raise to minus three, one upon minus three log two to the base two minus one by three. तो कल ये कंसेप्ट बताया था, सबको समझ में आया क्या? ओके, कल ये कंसेप्ट एक्सप्लेन कर दिया था, एक ग्राफ बनाकर भी बता दिया था, सभी को समझ में आया? ओके, तो नेक्स्ट पर आते हैं अब हम।
अब देखना है ध्यान से, अब हम लघुगणकीय असमिकाओं की बात करेंगे। असमिकाएं मतलब हम जैसे लघुगणकीय समीकरण हल किए हमने, बीच में साइन इक्वल रहता था, और असमिकाओं या इनइक्वालिटी में क्या रहेगा, साइन ग्रेटर देन और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू, और ग्रेटर देन और लेस देन, है ना, बड़ा या बराबर है, छोटा या बराबर है, बड़ा है या छोटा है, ये चिन्ह होंगे। तो अब हम दोनों तरफ लॉग हटाएँगे, तो लॉग हटाने के बाद उनके बीच में जो इनइक्वालिटी है उसका साइन चेंज होगा या नहीं होगा, वो लघुगणक के आधार पर निर्भर करता है। अगर लघुगणक का आधार एक से बड़ा है तो लॉग दोनों साइड से हटाने पर असमिका का चिन्ह नहीं बदलेगा, और आधार जीरो और एक के बीच में है तो चिन्ह बदल जाएगा। बिल्कुल उसी तरह जैसा कि चरघातांकी असमिकाओं में था। जैसे यहाँ एक एग्जांपल भी लिखा है कि आधार, मैंने यहाँ सेवन एट पॉइंट्स लिखे हुए। फर्स्ट पॉइंट की बात कर रहा हूं, आधार जीरो और वन के बीच में, राइट, और x छोटा है y से, x छोटा है y से, दोनों तरफ लॉग लूंगा। फर्स्ट पॉइंट में यही बताया, दोनों तरफ लॉग लूंगा, और ये भी बताया कि x और x y से छोटा जरूर है लेकिन x धनात्मक है। धनात्मक क्यों बोला? अगर धनात्मक नहीं होगा तो मैं उस पर का लॉग नहीं ले सकता। लॉग की संख्या हमेशा धनात्मक होती है, तो किसी संख्या का लॉग लेना, किसी समीकरण के दोनों पक्षों का लघुगणक लेना है तो वो दोनों संख्याएं धनात्मक होना चाहिए। तो वैसे ही x और y, x is less than y, और वो बता दिया greater than zero, greater than zero नहीं होगा तो आप लॉग ले ही नहीं सकते। मैंने इसका लॉग लिया, log x to the base a, log y to the base a, Aadhaar zero और वन के बीच में है इसलिए असमिका का चिन्ह बदल जाएगा। बात समझ में आ गई क्या? बात समझ में आ गई? दोनों साइड लॉग लिया, असमिका का चिन्ह बदल जाएगा। क्यों बदला? आधार जीरो और एक के बीच। अगर आधार एक से बड़ा होता, सेम केस में आधार एक से बड़ा है तो लॉग लूंगा दोनों साइड, असमिकाओं का चिन्ह नहीं बदलेगा, असमिका का चिन्ह नहीं बदलेगा, लेस है तो लेस ही रहेगा। Is it clear? No change, बिल्कुल सही। अब अगर आधार जीरो और एक के बीच में और x बड़ा है y से, x बड़ा है y से, अब लॉग लूंगा दोनों साइड, बेस ए पर लॉग ले लें दोनों साइड, चिन्ह बदल जाएगा, ग्रेटर की जगह लेस हो जाएगा, क्योंकि आधार जीरो और एक के बीच में। अगर आधार एक से बड़ा है और x is greater than y है तो कोई चेंज नहीं आएगा, log x to the base a must be greater than log y। बात समझ में आ गई? फर्स्ट फोर पॉइंट्स में यही चीज लिखी। क्लियर? हम्म, मनीष आपको आवाज नहीं आ रही, बाकी लोगों को सभी को आवाज आ रही है क्या? हाँ कुछ स्टूडेंट तो सभी को आवाज आ रही है। Manish check your net, check your device, है ना, क्योंकि यहाँ जितने, जितने भी हैं आपको छोड़ के बाकी सबको वॉइस आ रही है, है ना, तो I think fault आपके साइड से होगा। ओके ठीक है। हाँ तो ये फर्स्ट फोर पॉइंट जो मैंने एक्सप्लेन किए हैं, बात समझ में आई है क्या? ठीक है, उसके बाद एक केस और बता देता हूं यहाँ पर जो मैंने नेक्स्ट फोर में लिखे हैं केसेस। चलिए इस पर लिख देते हैं। नेक्स्ट फोर में जो एक्सप्लेन किया मैंने, ए जीरो और वन के बीच में, आधार जीरो और वन के, और log x to the base a की वैल्यू पी से लेस है, दोनों साइड लॉग नहीं है, है ना। तो अब हमें, आप तो लेस देन है, आप भूल जाओ लेस देन, आप तो समझो इक्वल है, इक्वल है तो लॉग की डेफिनेशन लगाओगे, तो x इक्वल टू क्या मिलेगा, a to the power p, x equal to a to the power p. Sign आपको देखना, लेस है और आधार जीरो और एक के बीच में है, तो लेस की जगह क्या हो जाएगा, ग्रेटर। क्या ये बात सबको समझ में आई क्या? ओके, अब अगर यहीं इसी केस में आधार एक से बड़ा होता, आधार एक से बड़ा होता तो क्या आता, x कोई चेंज नहीं साइन में, a to the power p। लेकिन एक और चीज याद रखना होती, मोर देन जीरो लिखना पड़ता। क्यों? सुनो ध्यान से भाई, आपने लिखा x is less than a to the power p, x is less than a to the power p, तो इसका मतलब क्या हो गया, ए की पावर पी से कितना कम, माइनस इन्फिनिटी तक। अगर x की वैल्यू नेगेटिव लोगे तो ये लॉग ही डिफाइन नहीं होगा। तो इस लॉग के डिफाइन होने के लिए x must be positive, x greater than zero and less than a to the power. ये पॉइंट क्लियर हुआ क्या भाई? आपने बोला कि बेस एक से बड़ा है, लॉग की डेफिनेशन लगाई तो x इक्वल टू ए की पावर p होना चाहिए, लेकिन लेस देन है तो मैंने लेस देन ही रखा। फिर मोर देन जीरो क्यों लिया? क्योंकि अगर मोर देन जीरो नहीं लूंगा तो आप ले लोगे x की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से लेकर ए की पावर p तक, और नेगेटिव नंबर के लिए लॉग डिफाइन नहीं है। समझ में आया? इसलिए x को क्या लेना पड़ेगा, मोर देन ए जीरो और वन के बीच में है, log x to the base a greater than p, sign change होगा देखो, क्योंकि आधार जीरो और वन के बीच में है, x is less than a की पावर p, यहाँ पर भी मोर देन जीरो लेना पड़ेगा, right. A greater than one and log x to the base a, आधार एक से बड़ा है, आधार एक से बड़ा है, कोई परिवर्तन नहीं, no change, sign of inequality. समझ में आ गई क्या बात सभी को? बिल्कुल एक्सपोनेंशियल इनइक्वालिटी की तरह साइन ऑपरेट करना है। साइन में या तो नो चेंज होगा या साइन रिवर्स हो जाएगा, ग्रेटर की जगह लेस हो जाएगा, लेस की जगह ग्रेटर हो जाएगा। नो चेंज कब होगा? जब आधार एक से बड़ा होगा, और साइन रिवर्स कब होगा? जब बेस जीरो और वन के बीच में होगा, राइट। समझ में आ गया सभी को? क्वेश्चन पर आ जाएं। ओके, ये दो क्वेश्चन लिखे हुए हैं। क्वेश्चन क्या है? लघुगणकीय असमिकाओं को हल कीजिए। क्या करना है? लघुगणकीय असमिकाओं को हल करना। लघुगणकीय असमिका क्यों बोल रहे हैं इसको? असमिका क्यों बोल रहे हैं? साइन इक्वल नहीं है, लेस है ग्रेटर है, लेस देन और इक्वल टू ग्रेटर देन और इक्वल टू, इसलिए असमिका। और उसमें चरों के लघुगणक हैं, इसलिए लघुगणकीय असमिका, राइट। अब हल करना है, ध्यान देंगे। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, फर्स्ट क्वेश्चन सभी को दिख रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन is Log 3x minus 1 to the base 5 is less than 1. Log 3x minus 1 to the base 5 is less than 1. Okay, तो देखें सबसे पहले log के डिफाइन होने की कंडीशन लिखें। Log define होने के लिए log का नंबर 3x minus 1 positive होना चाहिए, धनात्मक होना चाहिए। Log 3x minus 1 to the base 5, इसमें log की संख्या 3x minus 1, ये धनात्मक होगा तभी ये असमिका परिभाषित होगी, ये लघुगणक परिभाषित होगा। तो पहली condition 3x minus 1 must be positive, तथा ये भी होना चाहिए। उसके बाद हम कंडीशन लगाए, तथा क्यों लगाए, एंड क्यों लगाए, क्योंकि ये भी सत्य होना चाहिए और अब हम लॉग की डेफिनेशन लिख रहे हैं उस, वो भी ट्रू होना चाहिए। लॉग की डेफिनेशन लगाओ, three x minus one, five की power one five, five to the power one five. Sign of inequality, असमिका का चिन्ह बदलना है या नहीं? आधार, इसके लिए लघुगणक का आधार देखें। लघुगणक का आधार है फाइव, एक से बड़ा, कोई चेंज नहीं। बात समझ में आ गई? दोनों असमिकाओं को हल करेंगे, जो दोनों के हल समुच्चय आएँगे उनका यूनियन नहीं, इंटरसेक्शन करेंगे। ठीक है, इंटरसेक्शन क्यों करेंगे? तथा x के हमें यहां वो x जो इसको संतुष्ट करते हैं तथा इसको संतुष्ट करते हैं, दोनों को संतुष्ट करने वाले x चाहिए। तो क्या करना है? इंटरसेक्शन, उभयनिष्ठ लेना है, सर्वनिष्ठ लेना है दोनों हल समुच्चय। ठीक है, करें हल। तो 3x is greater than 1, so x must be greater than 1 by 3। यहां से 3x 5 plus 1 6, x is less than 2। हाँ, इंटरसेक्शन बताएगा कोई? साफ बिल्कुल क्लियर दिख रहा है, वन बाई थ्री से ग्रेटर, वन बाई थ्री से इंफिनिटी और टू से लेस, माइनस इंफिनिटी से टू। तो कॉमन रीजन, कॉमन रीजन जिसको क्लियर नहीं दिखे वो प्लॉट करके बता सकता। One by three to two, देखो मैं प्लॉट करके बता देता हूँ। वन बाई थ्री पहले आएगा और टू बाद में आएगा। तो पहला केस वन बाई थ्री से इन्फिनिटी, दूसरा केस माइनस इन्फिनिटी से two, common region one by three to two, right. First question का सॉल्यूशन सभी को समझ में आया क्या? ओके, तो सेकंड क्वेश्चन पर आते हैं। Second question, log to the base 0.5, 1 plus 2x is greater than minus 1.
Log 1 plus 2x to the base 0.5 is greater than minus 1, right? सबसे पहला काम क्या करेंगे, लघुगणक की संख्या पॉजिटिव लेंगे, क्योंकि लॉग अगर नहीं लेंगे पॉजिटिव तो वो नेगेटिव वैल्यू पर लॉग परिभाषित ही नहीं होगा। First condition 1 plus two x must be positive तथा सेकेंड कंडीशन, अब कंडीशन नहीं है, लॉग की डेफिनेशन लगा रहे हैं, 1 प्लस टू एक्स, हाँ, point five to the power minus one, point five raise to minus one, sign of inequality change होगा या नहीं होगा? आधार एक से छोटा है, पॉइंट फाइव चेंज होगा, तो इसको सॉल्व करें, two x is greater than minus one, x is greater than minus half and हाँ ये कितना जाएगा, पॉइंट फाइव मतलब वन बाई टू मतलब two to the power minus one और power minus one, minus one minus one multiply two to the power one, तो वो हो गया टू और ये वन उधर गया, तो ये आ गया one, x is less than one by two, minus one by two से ग्रेटर प्लस वन बाई टू से less, so answer becomes open interval minus half to plus half. सबको समझ में आया क्या दोनों लघुगणकीय असमिकाएँ कैसे हल करेंगे, लॉगरिथमिक इनइक्वालिटीज, क्लियर? ओके ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, है ना। थर्ड क्वेश्चन है log to the base 8 x square minus 4x plus 3 is less than or equal to 1. Log to the base 8 x square minus 4x plus 3 is less than or equal to 1. लिखें, सॉल्व करना आ ही गया है। X square minus 4x plus 3 is greater than 0, first condition. अब डेफिनेशन अप्लाई कर, x square minus four x plus three, eight to the power one eight, sign of inequality change नहीं करेंगे, साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज नहीं करें, आप लोग कंप्लीट करें।
Sign of inequality change नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई है? आधार एक से बड़ा है, base is more than one, right. Solve करेंगे, x minus one, x minus three, wavy curve method सबको आती होगी, और जिसको नहीं आती हो वो सीखे भाई। है क्या कोई जिसको वेवी कर्व मेथड अभी तक नहीं आती? इंटरवल मेथड, ठीक है। तो हमें चाहिए ग्रेटर देन, क्या आएगा? Greater than minus infinity to one union है थ्री टू, राइट। इसका सॉल्यूशन, अब इसको सॉल्व करें, three minus eight minus five, x minus five, x plus one, right. इसमें भी अप्लाई करें भाई, माइनस वन इंक्लूड है, फाइव भी इंक्लूड है, प्लस इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, हाँ इंटरवल लेस देन और इक्वल टू जीरो, नेगेटिव, ये पॉजिटिव है, इधर भी positive, minus one two five, right. क्या करेंगे, दोनों का इंटरसेक्शन लेना है, तो इंटरसेक्शन अगर डायरेक्ट सोच पाओ तो अच्छी बात है, नहीं तो ग्राफ बना के देख लो, प्लॉट करके देख लो। समझ में आया कैसे इंटरसेक्शन? जिसको नहीं आ रहा है वो देखे ध्यान से। One three minus one five, minus one minus one, फिर वन, फिर थ्री, फिर five, minus one two five, second region, first region minus infinity to one, union three to infinity, common region, closed minus one to open one, union open three to closed five.
समझ में आया सभी को? Third question, okay fourth question में लिख देता हूं, log to the base 7 2x minus 6 on 2x minus 1 is greater than 0। ठीक है, सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे? लॉग का नंबर सबसे पहली चीज, so two x minus six upon two x minus one must be greater than 0 and two x minus six upon two x minus one. हाँ, साइन चेंज नहीं होगा। Seven to the power zero one greater than के प्लेस पर ग्रेटर देन, क्योंकि बेस वन से ग्रेटर। अब सुनो ध्यान से, अभी जितने क्वेश्चंस थे उनमें हमने क्या किया, ये साइन अपोजिट थे, ये ग्रेटर है और ये लेस है और सेम नहीं बन रहा था, तो हमने पूरा सॉल्व किया और बाद में आखिरी में इंटरसेक्शन लिया। इसमें इंटरसेक्शन पहले ही ले, भाई अगर हम अभी प्रोसेस क्या, इसको सॉल्व करूं, इसको सॉल्व करूं, फिर दोनों का इंटरसेक्शन लूं, बाद की जगह अगर पहले ही इंटरसेक्शन ले लूं तो मुझे दो सॉल्व नहीं करना पड़ेंगे, एक को सॉल्व करने से ही काम चल जाएगा, वही आंसर होगा। ये जो क्वांटिटी है two x minus six upon two x minus one, zero से इन्फिनिटी है और वन से इन्फिनिटी है। इंटरसेक्शन क्या आ गया? वन से इन्फिनिटी, जीरो से इन्फिनिटी, वन से इन्फिनिटी, कॉमन रीजन क्या आ गया? वन टू इन्फिनिटी, राइट। बात समझ में आ गई? जीरो टू इन्फिनिटी, जीरो के बाद वन आएगा, one to infinity, common region क्या हो गया? One to infinity. तो इंटरसेक्शन बाद में लेने की जगह यही ले लो क्योंकि सेम साइन है, सेम क्वांटिटी, राइट। तो इसको सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। इंटरसेक्शन क्या आया? Two x minus six upon two x minus one is greater than, इसी को सॉल्व कर लो, वही आंसर। बात समझ में आ गई क्या? इंटरसेक्शन पहले ले लिया हमने, और नहीं लेना हो इंटरसेक्शन पहले तो इसको भी सॉल्व कर लो, फिर इसको भी सॉल्व कर लो, आखिरी में ले लेना, काम बढ़ जाएगा, इसको सॉल्व ज्यादा करना पड़ेगा, जरूरत ही नहीं है उसको करना, राइट। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, मालूम है सबको, तो एलसीएम लेंगे, इसको इधर लाएं, वन डायरेक्ट कर दूं, चलो लिख देता हूँ यार, two x minus two x minus six minus two x plus one, two x से two x cancel, minus five. अब देखो ध्यान से देख लें, यहाँ पर माइनस फाइव है मतलब न्यूमरेटर नेगेटिव है, डिनोमिनेटर क्या होना चाहिए कि रेशियो पॉजिटिव आ जाए, न्यूमरेटर नेगेटिव है minus five, denominator two x minus one है, वो भी अगर नेगेटिव आ जाए तो दोनों का रेशियो पॉजिटिव आ जाएगा। तो बस डायरेक्ट लिख देता हूँ two x minus, linear inequality बन गई। तो x is greater than half, two x is greater than one, so x is greater than half. Final answer is half to infinity, half to infinity. अरे ये क्या हो गया, इन्फिनिटी। समझ में आया? हाँ उदय, क्या चीज समझ में नहीं आई? लेस होना चाहिए, बिल्कुल सही, यही तो मैं पूछ रहा था। न्यूमरेटर नेगेटिव है तो रेशियो नेगेटिव होने के लिए डिनोमिनेटर भी क्या होना चाहिए, नेगेटिव। बिल्कुल सही होता है, ठीक है। न्यूमरेटर नेगेटिव तो डिनोमिनेटर भी नेगेटिव होना चाहिए, तो आंसर क्या आ जाएगा? यस, आपने सही बोला। तो फाइनल आंसर क्या होगा? Minus infinity to half. अब सही हुआ उदय, समझ में आ गया? जानकी आपको क्या चीज समझ में नहीं आई लास्ट में? हाँ लास्ट में देखो न्यूमरेटर क्या है, माइनस फाइव, अंश क्या है माइनस पांच, हर क्या है टू एक्स माइनस वन। तो अंश तो कंफर्म है, नेगेटिव है, ऋणात्मक है, तो हर भी नेगेटिव होगा तभी दोनों का अनुपात धनात्मक आएगा। तो हर को क्या लेना, लेस देन जीरो। मैंने बाय मिस्टेक पहले ग्रेटर देन जीरो ले लिया, बोला वही था कि लेस देन जीरो, न्यूमरेटर भी नेगेटिव, डिनोमिनेटर भी क्या होना चाहिए, नेगेटिव, तो रेशियो क्या आएगा, पॉजिटिव। तो डिनोमिनेटर को क्या ले लिया, नेगेटिव, तो two x is less than one, x is less than one by two, तो आंसर आएगा minus infinity to one by two. First line में कौन सी, ये वाली फर्स्ट लाइन में, इसके ऊपर फर्स्ट लाइन में मैंने ये बोला इंटरसेक्शन, दोनों सेम क्वांटिटी, देखो ये पहली क्वांटिटी दोनों सेम क्वांटिटी है, ये जीरो से इन्फिनिटी है और ये वन से इन्फिनिटी, तो इंटरसेक्शन पहले ही ले लिया। ये क्वांटिटी जीरो से इन्फिनिटी है और ये क्वांटिटी वन से इन्फिनिटी, तो इंटरसेक्शन बाद में लेता तो पहले इंटरसेक्शन ले लिया। जीरो से इन्फिनिटी और वन से इन्फिनिटी, कॉमन कौन सा आएगा, वन टू इन्फिनिटी, तो वन टू इन्फिनिटी वाले ही रीजन को सॉल्व कर लिया, वही आंसर हो। ओके, अरे भाई माइनस फाइव नेगेटिव होता है, ये मालूम है आपको, है ना? हमें माइनस फाइव से क्या करना है, हमें तो फाइव से कहाँ गया उससे कोई कंसर्न ही नहीं ना। माइनस फाइव नेगेटिव है, असमी का हल करना मतलब एक्स निकालना है, तो माइनस फाइव नेगेटिव है तो डिनोमिनेटर हर भी नेगेटिव होगा तभी अनुपात धनात्मक आएगा। कोई भी ऋणात्मक संख्या आ जाए, हर हर में माइनस सेवन आ जाए तो क्या आ जाएगा, फाइव बाई सेवन पॉजिटिव हो गया। कुछ भी आ जाए डिनोमिनेटर में बस नेगेटिव होना चाहिए। तो टू एक्स इसके ट्रू होने के लिए, इसके सत्य होने के लिए हर ऋणात्मक होना चाहिए, क्योंकि अंश भी ऋणात्मक है, तो हर ऋणात्मक रख दिया, उससे एक्स निकाल लिया। ओके, समझ में आ गया सभी को? तो ये हम लघुगण की असमिकाएं इस तरह से हल कर रहे हैं। अब देखो एक और हम तो क्वेश्चन में हमने ये फोर क्वेश्चन किए, तो इनके लघुगणक के आधार अचर थे, कांस्टेंट थे। हाँ कर सकते हैं भाई, वो बाकी सारे प्रोसेस भाई मैंने जो जो मेथड बताई वो सब लगा सकते हैं, पर आंसर यही आएगा। आप इसके अलावा और कुछ लाके बताओ किसी और मेथड से तो बात अलग है। ठीक है, ठीक है। हाँ अब हम बात कर रहे हैं कि जितने भी हमने क्वेश्चन किए उनमें लघुगणक का आधार कांस्टेंट था, कांस्टेंट था मतलब एट था या पॉइंट फाइव था या वन बाई टू था या वन बाई फोर था, तो दिख रहा था कांस्टेंट था, तो हमें पता चल रहा था कि वो एक से बड़ा है या एक से छोटा। अगर लघुगणक का आधार भी चर होगा तो फिर केस बढ़ जाएंगे, एक बार उसको एक से छोटा लेना पड़ेगा, एक बार उसको एक से बड़ा। तो बिगनर बॉक्स सिक्स में <clears throat> चर आधार वाली लघुगणकीय असमिका नहीं है, लेकिन आप एक्सरसाइज जब सॉल्व करोगे और कहीं क्वेश्चन करोगे तो आपको कहीं ना कहीं मिलेगा। इसलिए मैं एक क्वेश्चन बता देता हूं, उसको ध्यान से देखें। समझ में आया कौन सी असमिका? लघुगणकीय असमिका, चर आधार वाली लघुगणकीय असमिका। अच्छे से समझना, थोड़ा यूनियन इंटरसेक्शन लेना पड़ेंगे, ठीक है। <coughs> देखें, log to the base x minus two, three x square minus x minus one greater than zero. लघुगणक की संख्या है three x square minus x minus one और आधार है एक्स माइनस टू। अभी पिछले four question, last four question किए, उसमें और इस क्वेश्चन में क्या डिफरेंस है? उन सब में आधार जो था वो फिक्स था, कहीं एट था, कहीं टू था, कहीं फोर था, कहीं पॉइंट फाइव था, कहीं वन बाई थ्री का था, कहीं वन बाई सेवन था। तो उनको देख के पता चल रहा था कि आधार एक से बड़ा है या एक से छोटा। अब यहाँ तो चर दे दिया इनने। तो सुनो, आधार एक से बड़ा हो या छोटा हो, लघुगणक की संख्या तो धनात्मक ही होना चाहिए। तो पहली कंडीशन तो यही लिखो, three x square minus x minus one must be positive. पहली बात समझ में आई क्या? आधार कुछ भी हो, जीरो और वन के बीच में हो या वन से ग्रेटर हो, three x square minus x minus one, लघुगणक की संख्या धनात्मक होना चाहिए, पहली कंडीशन। अब इसके साथ अब जो आधार है एक्स माइनस टू, इसको एक बार जीरो और वन के बीच में लेंगे और एक बार वन से बढ़ा लेंगे, दोनों में सॉल्व करना। एक बार आधार को एक्स माइनस टू को जीरो और वन के बीच में लिया। अब यहाँ देखो और लिख रहा हूं, यूनियन करना पड़ेगा इसका, क्योंकि या तो आधार जीरो या वन के बीच में होगा या एक से बड़ा होगा, जीरो और वन के बीच में होगा या वन से बड़ा होगा, इसलिए एक्स माइनस टू एक से बड़ा। बात समझ में आई क्या? यहाँ तक दो केस बने, आधार या तो जीरो से वन के बीच में होगा या फिर एक से बड़ा होगा, जीरो या वन के बीच में या वन से ग्रेटर। बात समझ में आ गई। अब जब जीरो और वन के बीच में होगा तो देखो लॉग की डेफिनेशन लगाई, three x square minus x minus x minus two की पावर जीरो वन। असमिका का चिन्ह बदलेगा या नहीं? आधार देखो आपने क्या लिया, जीरो और वन के बीच में लिया तो असमिका का चिन्ह बदलेगा, राइट। यहां पर देखें, यहां आधार मैंने एक से बड़ा ले लिया तो असमिका का चिन्ह नहीं बदलेगा। इतना समझ में आया है क्या सभी को? ठीक है, ओके। अब ध्यान से सुन लेना, पहले ध्यान से सुन लेना। इसको हल करेंगे, इसको हल करेंगे, उन दोनों का इंटरसेक्शन, राइट। इसको हल करेंगे, इसको हल करेंगे, जो हल आएंगे उनका इंटरसेक्शन, इधर इंटरसेक्शन और इधर इंटरसेक्शन का क्या करेंगे, यूनियन। अब वो जो यूनियन आया उसका इसके हल के साथ फिर से इंटरसेक्शन।
फिर से सुनो, एक बार फिर से बता रहा हूँ, ध्यान से देखेंगे। ये एंड लगा है तो इसका हल और इसके हल का इंटरसेक्शन, इसके हल और इसके हल का इंटरसेक्शन, दोनों का यूनियन, वो यूनियन आया, वो हमने क्या लॉग के आधार के को परिभाषित करके आंसर निकाल। अब लघुगणक की संख्या भी धनात्मक होना चाहिए, तो इससे का जो हल और इसका इन यहाँ जो यूनियन आया था दोनों, उनका इंटरसेक्शन। क्लियर? बस कंसेप्ट यही है, अब सॉल्व करना बाकी है, अब सॉल्व करना बाकी है, कर लेते हैं जो आसान आसान काम पहले कर लेते हैं। देखो x निकाले तो टू को उधर ले गए थ्री, टू को इधर लाए, x to से थ्री के बीच में, इसको हल करें माइनस टू, ठीक है, मिडिल टर्म स्प्लिट कर दें, three x square minus two x plus x, x common plus one common, three x minus two x plus one is less than zero, ठीक है, तो वेविकर मेथड लगा दें। हाँ, तो less than zero minus one से टू बाई थ्री, ठीक है, और ये क्या था, टू टू थ्री, दोनों का इंटरसेक्शन कुछ है ही नहीं कॉमन, फाइव, इंटरसेक्शन में कुछ भी कॉमन नहीं, ये टू से थ्री है और ये माइनस वन से टू बाई थ्री, कॉमन कुछ है ही नहीं। ओके, इधर x is greater than one plus two three. अब देखो इसको, ये जो दूसरा पार्ट होता है ना उसको हल करने की जरूरत नहीं होती। क्यों नहीं होती? इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? काय का डिफरेंस है? यहाँ लेस देन था और यहाँ ग्रेटर है, बस यही डिफरेंस है। तो यहाँ जो हल आया, यहाँ ये हल आया तो वहां पर हल क्या आएगा? माइनस इन्फिनिटी टू भाई चिन्ह क्या चलेगा, ये लेस की जगह ग्रेटर चलेगा सब जगह, यहाँ ग्रेटर आ जाएगा, ग्रेटर आ जाएगा तो ये और ये हल लिखी। बात समझ में आई? हाँ उदय बताएं क्या चीज मिस्टेक कर दी, आप बता सकते हैं कैलकुलेशन? हाँ कैलकुलेशन बता सकते हैं, फैक्टर्स ओके मैं चेक कर लेता हूँ। यस my mistake, factors में देख लें।
हम्म फैक्टर्स रॉन्ग है तो मैं ये हटा ही रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। देखेंगे माइनस थ्री प्लस टू करना पड़ेगा, ठीक है, फैक्टर रॉन्ग कर दिए थे, देखेंगे minus three x plus two x, अब ठीक है, फैक्टर सही कर दिए मैंने, अब ठीक है, फैक्टर सही है, ओके। थ्री एक्स कॉमन क्या बचेगा, x minus one plus two x minus one, तो x minus one three x plus two is less than zero, right. Baby curve method लगाएँ, माइनस टू बाई थ्री और वन, तो लेस देन जीरो ये आएगा, minus two by three to one. हाँ, इंटरसेक्शन बताएँ, minus two by three to one, one पे एंड हो गया, ये टू से थ्री है, तो क्या तब भी क्या आया, फाइव। ये समझ में आया, ओके। अब देखो इसके सॉल्यूशन में x is greater than three और बस साइन ये लेस की जगह ग्रेटर है, है ना, तो कैलकुलेशन देख लिया करो बेटा, कंसेप्ट, ठीक है। तो ग्रेटर देन जीरो तो क्या क्या आएगा interval, x belongs to minus infinity to minus two by three union one to infinity. हाँ, और ये क्या है, थ्री से इन्फिनिटी, इन दोनों का इंटरसेक्शन बताओ, थ्री से infinity, one minus infinity, negative number तो है ही नहीं इसमें, वन से इन्फिनिटी, थ्री से इन्फिनिटी, थ्री से इन्फिनिटी, इसका और इसका क्या करना है, यूनियन मिलाना है, मिलाएँगे तो यही आएगा। समझ में आया क्या यहाँ तक? अब आगे और देखें, अभी मैंने ये सॉल्व नहीं किया, इसको सॉल्व करना है। थ्री टू इन्फिनिटी तो इसका और इसका यूनियन आया है, अब ये जो आया है इसका इसके साथ इंटरसेक्शन लेना है, तो इसको हल करें। Three x square minus x minus one is greater than zero, factor तो हो नहीं रहे, फैक्टर तो हो नहीं रहे, तो क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक का फॉर्मूला लगाएँगे, क्वाड्रेटिक का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे।
हाँ, तो x equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. क्या ये सबको समझ में आया? फैक्टर नहीं हो रहे थे, ओके। तो दो फैक्टर मैंने लिखे, एक फैक्टर है मेरा one minus under root thirteen by six और दूसरा फैक्टर है one plus under root thirteen by six, right. Wieviker method apply कर ली, ठीक है। Positive minus infinity to one minus under root thirteen by six union, ठीक है। तो देखो ये तो नेगेटिव आएगा, अब मुझे इसका और इसका इंटरसेक्शन लेना है, तो ये, ये नेगेटिव है तो नेगेटिव तो इसमें है ही नहीं, छोड़ दो नेगेटिव वाले पार्ट, इसको और इसको कर देखो ध्यान से। तो वन अंडर रूट थर्टीन मतलब three point something, under root thirteen मतलब थ्री पॉइंट समथिंग, और ये वन ऐड हुआ उसमें तो फोर पॉइंट समथिंग, उसको सिक्स से डिवाइड करेंगे, फोर को सिक्स से पॉइंट समथिंग आएगा, जीरो पॉइंट थ्री टू, मन से मान लिया जीरो पॉइंट थ्री अप्रोक्स, ठीक है, ठीक है, क्या जीरो पॉइंट फाइव जो भी आए, लेकिन वन तो नहीं होगा। इसका और इसका intersection point five six to infinity और थ्री टू इन्फिनिटी, तो आंसर क्या आ गया, फाइनल आंसर थ्री टू इन्फिनिटी। क्या सबको समझ में आया कि कैसे किया? ओके, तो ये बिगिनर बॉक्स सिक्स जो है उसमें लघुगणकीय समीकरण उसमें तो नहीं दिया है इस टाइप का क्वेश्चन, लेकिन आप आगे जब एक्सरसाइजेस सॉल्व करेंगे तो उसमें आपको मिल सकता है। और आगे टू इयर्स में आप, अ, जेईई मेंस एडवांस लेवल की भी प्रिपरेशन करेंगे तो कहीं भी इस, ये फॉर्म आ सकता है। ओके, समझ में आया? एक क्वेश्चन और करें, logarithmic inequality with variable base हो गया, ये सबका हो गया। ओके, हाँ थोड़ा ट्राई करो, अभी नहीं हुआ किसका जानकी, मैं दिखा देता हूँ स्लाइड, देखो। हो गया बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन नोट कर लिया जानकी, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। विद वेरिएबल बेस, सबसे पहली चीज two x minus three by four is greter than zero. लघुगणक का आधार कुछ भी हो, जीरो से वन में हो या वन से ग्रेटर हो, पर संख्या जो लॉगरिथम का नंबर है वो तो पॉजिटिव होना चाहिए, राइट। अब जो आधार है वो जीरो और वन के बीच में लिया एक बार, और एक बार वन से ग्रेटर लिया, और आ-, आधार का जो बेस है उसका नंबर एक्स ही है, एक्स ही है, तो एक्स जीरो से वन में, एक्स वन से ग्रेटर। जब एक्स जीरो से वन में लिया तो two x minus three by four is greter than, नहीं, जीरो से वन में लिया तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज होगी, is less than x square. समझ में आया साइन ऑफ इनइक्वालिटी क्यों चेंज ली हुई? आधार जीरो और वन के बीच में, आधार एक्स वन से ग्रेटर है तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी चेंज नहीं होगी। क्लियर? बस अब सॉल्व करना है सभी को। तो x, two x is greter than three by four, x is greter than three by eight, three by eight to infinity, right. X zero से वन, हाँ इधर सॉल्व करें। फोर का इंटू कांस्टेंट नंबर है पॉजिटिव, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, एट एक्स माइनस थ्री, ठीक है। फोर एक्स स्क्वायर को इधर लाए, लेस देन जीरो, माइनस का मल्टीप्लाई, ठीक है। कैलकुलेशन जरूर ध्यान से देखते जाएँ। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सिक्स और two, two x common, two x minus three minus one common, two x minus three. So two x minus three, two x minus one is greater than zero. Webiker method apply करें, one by two, three by two, plus infinity minus infinity, ठीक है, वन से greater, minus infinity to one by two, union three by two to infinity. Calculation एक बार जरूर देखें। हाँ, जीरो टू वन और इसका इंटरसेक्शन, जीरो टू वन और इसका इंटरसेक्शन, तो देखें जीरो से वन बाई टू और ये वन पे एंड ही हो गया, ये वन तक आ ही नहीं पाया, तो इंटरसेक्शन क्या आ गया, जीरो से लेकर वन बाई टू तक। इंटरसेक्शन समझ में आया सभी को? जीरो से वन, ये माइनस इन्फिनिटी से वन बाई टू, तो जीरो से वन बाई टू यहाँ कॉमन आ गया, ये वन पे एंड हो गया, ये वन के बाद स्टार्ट हुआ, ठीक है। यहाँ देखें x belongs to one to infinity, इसको सॉल्व करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती, क्यों? क्योंकि बिल्कुल इसके, इसका अपोजिट है, इसका अपोजिट है तो यहाँ ग्रेटर देन की जगह लेस देन आएगा और लेस देन आएगा तो one by two to three by two आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ इन दोनों का इंटरसेक्शन वन से इन्फिनिटी, वन से थ्री बाई टू, ये वन से इन्फिनिटी है और ये one by two to three by two है, तो वन से थ्री बाई टू। अब इन दोनों का, इसका और इसका union, zero to one by two union three by two, zero to one by two union one से थ्री बाई टू, ठीक है, zero to one by two union one से थ्री बाई टू, इन दोनों का यूनियन, ठीक है। अब इसका और इसका इंटरसेक्शन करना है फाइनली, वो आंसर है।
Zero to one by two union one to three by two का intersection three by eight to infinity के साथ। हाँ तो क्या करेंगे, नंबर लाइन पे प्लॉट करें। अगर जीरो से वन बाई टू सभी ओपन है, वन से थ्री बाई टू, राइट। हाँ, ये थ्री बाई एट मतलब कितना, point three something, point three तो इससे पहले आएगा, ठीक है। तो ये जीरो से वन बाई टू, एक मिनट, थ्री बाई एट है ना, वन बाई टू से कम आएगा थ्री बाई एट, ओके। तो ये three by eight to infinity, तो जीरो से वन बाई टू, जीरो मैंने मेंशन नहीं किया, हम्म, ये जीरो भी बनाना पड़ा है, है ना, क्योंकि one two three four five, ठीक है। Three by eight to infinity ये पूरा रीजन, और दूसरा रीजन है जीरो से वन बाई टू, वन से थ्री बाई टू, तो वन से थ्री बाई टू तो पूरा आ गया, लेकिन ये आया three by eight to one by two, three by eight to one by two union one two three by two. समझ में आया कि सभी को, है ना? नोट करें और अच्छे से समझें, कहीं कोई करेक्शन हो तो बताएँ। ओके, ठीक है, समझ में आ गया सभी को? बेटा नंबर लाइन में कैसे लिए हैं, क्या मतलब? ये जो इंटरवल है point zero, one by two, one, three by two और थ्री बाई एट, ये फाइव पॉइंट प्लॉट किए, तो कैसे कैसे प्लॉट करते हैं? इंक्रीजिंग ऑर्डर में। सबसे छोटा नंबर इसमें है जीरो, फिर है थ्री बाई एट, फिर है वन बाई टू, फिर है वन, फिर थ्री बाई टू। तो अब three by eight to infinity ये रहा प-, पहला रीजन, थ्री बाई एट से लेके इनफाइनाइट तक। दूसरा क्या है, जीरो से वन बाई टू, ये जीरो से वन बाई टू और वन बाई वन से थ्री बाई टू, ये वन से थ्री बाई टू पूरा इस रीजन के अंदर है तो ये लिख दिया। और इधर इसमें और इसमें कॉमन क्या है, three by eight to one by two, तो three by eight to one by two union one two three by two. Okay, समझ में आ गया सभी को? ओके, नोट हो गया सभी का। नेक्स्ट पर आए, चलिए एक क्वेश्चन मैं होमवर्क में दे रहा हूं इसका, तो वो जरूर नोट करें, सभी को करके लाना है। मैं आंसर कल बताऊंगा इसका, पहले आप लोगों से आंसर पूछूंगा फिर आपको बताऊंगा। गलत होगा तो बताऊंगा, सही करके लाओगे तो बताने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन लिखें, नोट कर लें। Log x plus one to the base x square minus one is less than one. Log x plus one to the base x square minus one is less than one. Log x plus one to the base x square minus one is less than one. Okay, note कर लिया सभी ने? चलिए, तो ये हमारा logarithmic inequality, logarithmic inequality complete हो गया है, है ना। क्वेश्चन इसी टाइप के होते हैं। एक तो होता है कांस्टेंट बेस वाला, कांस्टेंट बेस में हमें पता रहता है आधार एक जीरो और वन के बीच में है या वन से ग्रेटर है, तो सबसे पहले लॉग के डिफाइन होने की कंडीशन लिखो और फिर इनइक्वालिटी ऑपरेट कर दो। इसमें अगर आधार एक से बड़ा होगा तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी असमिका का चिन्ह नहीं बदलेगा, आधार जीरो और वन के बीच में होगा तो असमिका का चिन्ह बदलेगा। दूसरा टाइप का क्वेश्चन होता है जिसमें लघुगणक का आधार भी चर होता है, चर आधार वाली लघुगणकीय असमिका, उसमें आपको दो केस और बढ़ जाते हैं। तो आधार जीरो से वन के बीच में भी लेकर देखना पड़ता, वन से बड़ा भी लेकर देखना पड़ता और संख्या धनात्मक, तो यूनियन इंटरसेक्शन ज्यादा हो जाता। नोट हो गया? ओके, अब हम आगे की थ्योरी पर आते हैं। हाँ बेटा, अब बेसिक मैथ्स में, हाँ बेटा बुक है लेकिन स्टैंडर्ड बुक सारी, ठीक है।
हाँ मतलब हम जिस सीक्वेंस में पढ़ा रहे हैं उसी सीक्वेंस में बुक हो पूरी, ये ज़रूरी नहीं है, पर ये जो कंटेंट है कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में बुक में किस बीच बीच में मिल सकता है। ठीक है, अब ध्यान से देखें हमारा इस चैप्टर में बाकी क्या है। एप्लीकेशन ऑफ लॉगरिथम बाकी है। एप्लीकेशन ऑफ लॉगरिथम जो हम अभी पढ़ रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, लघुगणक के अनुप्रयोग। और दूसरा कंसेप्ट बाकी है त्रिभुजीय असमिका, जो मापांक हमने पढ़ा था उससे संबंधित है त्रिभुजीय असमिका। ये दो कंसेप्ट कंप्लीट करने के बाद अपना ये चैप्टर बेसिक मैथ्स कंप्लीट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा हमारा वर्ग समीकरण, उसके बाद फिर ट्रिग्नोमेट्री, त्रिकोणमिति अनुपात एवं सर्व समीकरण। तो अभी हम इस पर आए, ठीक है, एप्लीकेशन ऑफ लॉगरिथम, जो बिगिनर बॉक्स फोर में जो लास्ट के दो क्वेश्चन दिए हैं ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव, उसके लिए हमें ये थ्योरी पढ़ना है जिसको हम बोलते हैं लघुगणक के अनुप्रयोग, राइट। तो देखो सबसे पहले हम संख्या का मानक रूप किसको बोलते हैं, standard form of a number, और उसी को हम बोलते हैं साइंटिफिक नोटेशन, वैज्ञानिक संकेतन। सुने ध्यान से, कोई भी संख्या n, उसको हम इस रूप में लिखें m into ten to the power p, दस के घातांक के रूप में दर्शाएँ, किसी भी संख्या को दस के घातांक के रूप में दर्शाएँ, टेन की पावर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करें, तो उसको हम उस संख्या का मानक रूप या साइंटिफिक नोटेशन, वैज्ञानिक संकेतन कहते हैं। इसमें जो m है, m का मान वन से टेन के बीच में होना चाहिए, मतलब एक अंक की संख्या होना चाहिए, दस तो फिर दो अंकों की संख्या हो जाए। और जो p है, p कोई भी पूर्णांक चलेगा, धनात्मक पूर्णांक भी चलेगा, ऋणात्मक पूर्णांक भी चलेगा, जीरो भी चलेगा। इस रूप को हम वैज्ञानिक संकेतन बोलते हैं। सम, जैसे क्वेश्चन मैं एग्जांपल बता रहा हूं, देखें three two six five two one five point two point two one nine three, ये एक संख्या लिखी, ये वैज्ञानिक संकेतन में नहीं है। क्यों नहीं है? क्यों दस की घात के रूप में नहीं लिखा है? और दस की घात के रूप में जो लिखा उसके साथ मल्टीप्लाई में जो नंबर, गुणा में जो संख्या, वो भी एक से दस के बीच में होना, एक अंक की संख्या होना चाहिए। ठीक है, तो देखो इसको हम वैज्ञानिक संकेतन में लिख रहे हैं। तो इस ये जो डेसिमल है, ये जो दशमलव है, ये इसको हमें कहाँ लाना है? तीन के बाद, ये जो फर्स्ट थ्री लिखा है उसके बाद चाहिए। तो one two three four five six, six digit, छह अंक बाईं ओर खसकाना है, सिक्स डिजिट लेफ्ट साइड लाना है। तो क्या आ जाएगा? थ्री पॉइंट लगा ले आओ आप two six five two one five two one nine three into छह अंक बाईं ओर खसकाया तो दस की घात में प्लस सिक्स।
समझ में आ गया? बात समझ में आ गई क्या? तो देखें ध्यान से, ये वैज्ञानिक संकेतन में आ गया क्योंकि ये 10 की घात एक पूर्णांक है और ये पूरी संख्या जो भी है वो एक और 10 के बीच में। वैज्ञानिक संकेतन सबको समझ में आया? और भी हम लिखते हैं कुछ एग्जाम्पल। हाँ, वैज्ञानिक संकेतन में लिखो, क्या लिखेंगे? One two three four, three point four six nine one two one into ten to the power four. समझ में आया? नेक्स्ट क्या आएगा? Decimal one two, two digit पर two point one one three two one five into ten to the power two. समझ में आया? अब कुछ ऐसे एग्जाम्पल भी लेते हैं। Zero point zero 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 seven six five, decimal कहाँ चाहिए? जिस सात के बाद चाहिए, सेवन के बाद, क्योंकि जो फर्स्ट डेसिमल पार्ट जो एम है, एम क्या होना चाहिए? जी वन और टेन के बीच में होना चाहिए। तो क्या करें, वन, ये डेसिमल कहाँ चाहिए? इधर सात कर दो, one two three four seven point six five into right में लाएँ, कितने डिजिट राइट में लाएँ, कितने अंक दाईं ओर खसकाया, one two three four four, दाईं ओर तो माइनस फोर। ओके, क्या आएगा? टू पॉइंट नाइन सिक्स, कितने अंक? एक दो तीन। समझ में आ गया क्या? वैज्ञानिक संकेतन समझ में आ गया? किसी भी नंबर का साइंटिफिक नोटेशन, वैज्ञानिक संकेतन या मानक रूप किस तरह से लिखते हैं, ये सबको समझ में आया? ओके, अब हम किसी भी संख्या का जब हमें लॉग लेना होता है तो हम पहले उस संख्या को मानक रूप में लिखते हैं और फिर लॉग लेते हैं, है ना। तो हम बताते हैं आगे। अब दो डेफिनेशन है जो पिछली स्लाइड में लिख रखी थी, मैं उसी को एक्सप्लेन कर रहा हूं। पूर्णांश और अपूर्णांश।
पूर्णांश। इंग्लिश में बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक। क्या बोलते हैं? कैरेक्टरिस्टिक पूर्णांश। मानक रूप में कोई संख्या है, उसके लघुगणक के पूर्णांकी भाग को, किसी संख्या का जब हम लॉग ले लेते हैं तो दो पार्ट आते हैं, एक पूर्णांकी भाग और एक दशमलव भाग, जिसको भिन्नात्मक भाग भी बोलते हैं। जैसे कोई भी संख्या लिखी 7.6295, 7.6295 में पूर्णांकी भाग है 7.6295, 0.6295 भिन्नात्मक भाग। बाद डेसिमल के बाद वाला भाग क्या है? भिन्नात्मक भाग। हाँ, तो मैंने माइनस नहीं लगाया था क्या? राइट भाई, राइट साइड जाएगा तो सही। क्या पूछना चाह रहे हैं आप गोलू? नहीं, जानकी। राइट में जाएगा तो टेन की पावर नेगेटिव आएगा और लेफ्ट में जाएगा तो टेन की पावर पॉजिटिव आएगा। ओके, हाँ, अब मैं नेक्स्ट पे आ गया हूं, इसको ध्यान से सुने। पूर्णांश, तो कोई भी मानक रूप में कोई भी संख्या है, मानक रूप में कोई भी संख्या है, उस संख्या के लघुगणक लॉग ले लें हम, तो दो, उस लॉग लेने के बाद जो संख्या आएगी उसके दो पार्ट होंगे, एक पूर्णांकी भाग और एक भिन्नात्मक भाग। तो जो पूर्णांकी भाग होता है उसको हम पूर्णांश कहते हैं। किसी मानक रूप में दी हुई संख्या के लघुगणक का पूर्णांकी भाग को पूर्णांश कहते हैं। तो मानक रूप में संख्या क्या ली हुई है हमने? ये ली, ली हुई है। एम क्या है? वन से टेन, और पी क्या है? पूर्णांक। ये बात समझ में आई? अगर इसका लॉग ले लें, लें लॉग, बेस टेन पर लॉग लिया तो क्या मिलेगा? ठीक है, लॉग ऑपरेट करो, log m into n, log m plus log n, ये समझ में आया? Log m plus log log m to the base ten plus power p आगे आ गई, पावर पी, और क्या बचा? Log ten to the base ten one होता है, तो इसको हम इस फॉर्म में लिखते p plus log m to the base ten. तो ये किसी संख्या n के लघुगणक का, किसी संख्या n का लघुगणक है। लघुगणक के दो पार्ट हैं, एक ये और एक ये। तो देखो दस की घात p क्या था? पूर्णांक। P क्या था? पूर्णांक, तो ये पूर्णांक आएगा, तो पूर्णांकी भाग है। किसी संख्या के लघुगणक का पूर्णांकी भाग जो है उसको हम क्या बोलते हैं? पूर्णांश। P Log n to the base ten का p log n to the base ten का पूर्णांश है। पूर्णांश कैरेक्टरिस्टिक है, जिसका मान धनात्मक पूर्णांक हो सकता है, ऋणात्मक पूर्णांक हो सकता है, ज़ीरो भी हो सकता है, जिसका मान धनात्मक पूर्णांक धनात्मक पूर्णांक, ऋणात्मक पूर्णांक या शून्य हो सकता है। ये बात समझ में आई क्या सभी को? पूर्णांश सबको समझ में आ गया, पूर्णांश किसको बोलेंगे? किसी भी मानक रूप में किसी संख्या के लघुगणक में पूर्णांकी भाग को log n to the base ten का पूर्णांश कहेंगे। पूर्णांश हमेशा क्या होगा? एक पूर्णांक होगा, धनात्मक पूर्णांक भी हो सकता है, ऋणात्मक पूर्णांक भी हो सकता है और ज़ीरो भी हो सकता है। क्लियर? पूर्णांश सबको समझ में आया? ओके, अब हम बात करते हैं अपूर्णांश की। अपूर्णांश कोई मेंटिसा, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? मेंटिसा। हिंदी हिंदी में अपूर्णांश, इंग्लिश में मेंटिसा। किसी भी संख्या मानक रूप में दी गई किसी संख्या के लघुगणक के भिन्नात्मक भाग को, के भिन्नात्मक भाग को लघुगणक उस संख्या का अपूर्णांश कहते हैं, उस संख्या के लघुगणक का अपूर्णांश कहते हैं। तो देखो वो संख्या ये थी, सबको मालूम है, फिर से नहीं लिख रहा हूँ, डायरेक्ट लिख रहा हूँ। Log n to the base ten, क्या आया था result? P plus log m to the base, ये आया था, ये तो पूर्णांश था। ये जो पार्ट है log m to the base ten को अपूर्णांश कहते हैं, ये हमेशा धनात्मक होता है। अपूर्णांश हमेशा धनात्मक, भिन्नात्मक भाग है भाई। किसी संख्या एक के पचास पार्ट कर दिए, वन बाई फिफ्टी धनात्मक ही आएगा, भिन्नात्मक भाग हमेशा धनात्मक होता है, अपूर्णांश हमेशा धनात्मक होता है। ज़ीरो भी हो सकता है हमेशा, इसलिए ज़ीरो हो सकता है, इसलिए धनात्मक ना बोलते हुए मैं बोल देता हूँ अऋणात्मक होता है, अऋणात्मक होता है। ज़ीरो भी हो सकता है और धनात्मक होगा। जैसे अब आप एम की वैल्यू मालूम थी क्या थी, ली थी हमने वन से टेन ली थी, क्लोज्ड वन रखा था, अब लॉग ले लो इसका, log m to the base ten. असमिका का चिन्ह नहीं बदलेगा क्योंकि मैं लॉग ले रहा हूं आधार दस वाला, तो log one zero, log m to the base ten Log one zero log तो देखो log m to the base ten की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक आई? ज़ीरो हो सकती है और वन से छोटी होगी। भिन्नात्मक भाग होगी पॉइंट फाइव होगी पॉइंट सेवन होगी पॉइंट इलेवन होगी डेसिमल में होगी। नेगेटिव हो, भाई किसी भी संख्या का भिन्नात्मक भाग नेगेटिव होता है। मैं एक संख्या है दस, उसको सौ भागों में बांट दूँ, सौ भागों में बांटूं, हज़ार भागों में बांटूं, वन लाख पार्ट में डिवाइड करूँ, आएगा बहुत छोटा आएगा पर आएगा धनात्मक। भिन्नात्मक भाग किसी भी संख्या का हमेशा धनात्मक होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई? पूर्णांश और अपूर्णांश समझ में आ गया सभी को? पूर्णांश और अपूर्णांश बात समझ में आ गई सभी को? ओके, अब हम आगे आते हैं। ठीक है, चलो देखते हैं। अब अगर हमने किसी संख्या का एक पॉइंट है, दो तीन पॉइंट लिखना है जो हमें एप्लीकेशन ऑफ लॉगरिथम में काम आने वाले हैं। किसी भी संख्या के लघुगणक का पूर्णांश, कोई भी संख्या है एन है मान लो, उसका लघुगणक लिया तो log n to the base ten का पूर्णांश, पूर्णांश प्लस एन है, पूर्णांश एम है, पूर्णांश निकाला मतलब पूर्णांक आएगा, इंटीजर आएगा, वो एम है, तो वह संख्या एन, उस संख्या में अंकों की संख्या, वह संख्या एम प्लस वन अंकों की संख्या होगी। फिर से बताता हूं, पहले लिख लें अपन ये। यदि किसी संख्या एन के लघुगणक, किसी संख्या एन के लघुगणक, तो ये हो गया वो log n to the base ten में पूर्णांश का मान, पूर्णांश मतलब पूर्णांक, पूर्णांश का मान m है, तो संख्या n, तो संख्या n में अंकों की संख्या m plus one होगी। में अंकों की संख्या m plus one होगी। में अंकों की संख्या m plus one होगी। हाँ, मैं एग्जाम्पल समझे मैं क्या ये इसमें क्या बोलना चाह रहे हैं, इसमें क्वेश्चन में अप्लाई होगा ये जो अंकों की संख्या से रिलेटेड क्वेश्चन होगा उसमें ये एप्लीकेशन लगाएँगे। देखो क्या बोल रहे हैं, कोई भी संख्या ले लो, जैसे मैं चार अंकों की संख्या ले ली, Three one four five, चार अंक हैं इसमें। अब मैं बोल रहा हूं कि अगर इसका मुझे लॉग लेना है तो पहले मानक रूप में बदलूंगा, तो यहाँ पॉइंट डेसिमल लगा दिया है ना, थ्री वन फोर फाइव को मैं डेसिमल था नहीं तो मैंने क्या कर दिया, डेसिमल लगा दिया। अब इसको मानक रूप में वन टू थ्री, तीन अंक लेफ्ट में ले गए तो टेन टू ये आ गया। इसका लॉग ले लिया three one four five to the base ten, मतलब log three point one four five into ten to the power three. तो कितना आएगा, ये थ्री आगे आएगा प्लस, ये समझ में आया कि अभी किया था इसलिए मैं फिर से रिपीट नहीं कर रहा हूँ। Log m plus log n, three आगे आ जाएगा लॉग, समझ में आया। तो किसी संख्या के लघुगणक का पूर्णांश कितना आ गया, थ्री। जिस संख्या के लघुगणक का पूर्णांश थ्री है वो संख्या थ्री प्लस वन अंकों की संख्या है। कितने अंकों की संख्या है, थ्री वन फोर फाइव, चार अंकों की संख्या थ्री वन फोर फाइव। तो किसी संख्या के लघुगणक में पूर्णांश का मान जितना आता है वो संख्या उससे एक अंक ज्यादा अंकों की संख्या होती है। वह संख्या जो पूर्णांश होता है उससे एक ज्यादा अंकों की संख्या होती। बात समझ में आई क्या? क्लियर हो गया? ठीक है। तो पूर्णांश का मान ये m है और जहां m क्या है, धनात्मक भी है। चलो माइनस एम बता दूंगा अब, ठीक है। पूर्णांश का मान m है और m क्या है, धनात्मक है। यहाँ लिख देता हूं ब्रैकेट। और ध्यान रखें ये वाला m वो m नहीं है जो अभी पहले यूज किया था, ये m अलग है, है ना। तो अब यहाँ तो हम डिपेंड करता है, हम m की जगह x ले लें, m की जगह t ले लें, जो हम आपको लेना हो। तो यहाँ क्या आ जाएगा, t plus one, जहां t क्या होगा, धनात्मक। बात समझ में आई? कुछ भी ले सकते हैं, बस ये देखना है किसी संख्या के लघुगणक में अगर पूर्णांश भाग, पूर्णांकी भाग प्लस थ्री है तो वो चार अंकों की संख्या, प्लस एट है तो नौ अंकों की संख्या होगी, प्लस ट्वेल्व है तो थर्टीन अंकों की संख्या होगी। क्लियर? बात समझ में आ गई सभी को? थ्री प्लस में कैसे आया ये, ये कैसे आया, ये वाली बात कर रहे हैं। अरे भाई लॉग लिया है तो log m plus log n। पलक आप क्या पूछ रहे हो? ये थ्री प्लस कैसे आया? लॉग एम इंटू एन लगाया तो log m plus log n, तो log ten cube to the base ten, तो पावर थ्री आगे आ गई।
यहाँ अपूर्णांश अपूर्णांश ये है, ये पूरा अपूर्णांश है, ये पूर्णांश है और ये अपूर्णांश है। Log 3.14 log 3.145 to the base 10 ये अपूर्णांश है। 10 की जो पावर आएगी वही पूर्णांश है, बिल्कुल सही बात। 10 की जो पावर होगी वो पूर्णांश होगा। समझ में आया क्या? ये कंसेप्ट यहाँ तक समझ में आ गया। अब ऐसा का ऐसा ही कंसेप्ट टी की जगह अगर माइनस टी हो, टी की जगह माइनस टी हो, तो देख लें उसको और कंप्लीट कर लें, स्टेटमेंट लिख लें उसका, ठीक है। तो मैं स्टेटमेंट लिख रहा हूं, ध्यान देंगे। ये नोट कर चुके हैं क्या? टेन की पावर माइनस थ्री कहां से आ गई? टेन की पावर माइनस थ्री क्यों होगी भाई? लेफ्ट में शिफ्ट किया है तो पॉजिटिव होगी। लोकनाथ, ठीक है, बिल्कुल सही लिखा है। तो अब इसके आगे का कंसेप्ट नेक्स्ट क्लास में ही करेंगे। तो जो आज मैंने एक्सप्लेन किया है, कैरेक्टरिस्टिक, पूर्णांश, अपूर्णांश, दो चीज, और तीसरी ये, इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। थ्योरी पढ़ के आना, आज का मैं रिपीट नहीं करूंगा। थ्योरी अच्छे से पढ़ के पढ़ोगे, आज जो मैंने पढ़ाया है तो कल बिल्कुल समझ में आएगा, और बिल्कुल नहीं देखोगे एक भी बार तो फिर पूछो यार सर ये कहाँ से आया है ना। तो ये पूरी थ्योरी पढ़ लेना, और मैं कल इसके आगे बताऊंगा जिसमें ये पूर्णांश का मान नेगेटिव है, तब हम क्या कंडीशन लेंगे, कितने अंकों की संख्या होगी या दशमलव के बाद कितने जीरो होंगे, उससे रिलेटेड पॉइंट होगा। और कल अपना ये चैप्टर ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। और आज अभी आपको बिगिनर बॉक्स सिक्स के रिमेनिंग क्वेश्चन दूंगा होमवर्क में। कल question number one to eleven दिए थे, आज इलेवन के आगे दूंगा, ठीक है, जिसमें लघुगणकीय असमिकाएं रहेंगी। ओके, तो कल कंटिन्यू करते हैं।